दो दिन पहले एक वीडियो अपने फेस्बुक पर और यूटूब पर नासिर पहलवान हैं जो मेवाद के रहने वाले हैं उन्होंने लाइव काटा था इस वीडियो में सोशल मीडिया पर एक बहस शुरू हो गई थी क्या अब खेल भी हिंदू-मुसलिम होने लगे मामला था गुरगाम में एक अखाड़ा चल लहा था मुकाबला चल लहा था पहलवानों का कई दिन कई मुकाबला था बड़ी हजारों की संख्या में लोग इखटा थे अभी कुछ दिन पहले ही मेवाद दंगे खतम हुए हैं और मेवाद का एक मशूर पहलवान है नासिर पहलवान उसका मुकाबला उपकार पंडित से हो रहा था जैसे ही नासिर उपकार पंडित को पटखने वाला था यानि चित करने वाला था ऐसे ही कुछ लोगों ने हमला कर दिया हिंदु वादी संग्ठन के लोगों को ये बरदाश्ट नहीं हुआ कि एक मुस्लिम पहलवान किस तरह से पंडित को हिंदु को पराजित कर सकता है चित कर सकता है हलाकि ये खेल है खेल में जो लोग हिंदु मुस्लिम देख रहे हैं जो है किस तरह का तैर भर रहा है और उसके बाद हंगामा हो गया जैशी राम के नारे लगाए गए पूरा हंगामा हुआ लेकिन बार बार मैं कहता हूं तमाम नफ़तों के बावजूद तमाम तरह की हिंदुत्व के जरीए नफ़त पहलाने के बावजूद अब भी एक बड़ा सब्का है समाज का जो अभी भी सही जहन लगता है सैकुलर जहनियत के लोग है उन्होंने बेजबचाव किया और किसी तरह से मामले को संभाला नहीं तो उस दिन नासिर पहलवान के लिंचिंग हो गई होती उसको मार दिया गया होता बड़ी महमद मशक्कत के बाद समाज के लोग सामने आए और इसको खतम किया गया इस हंगामे को खतम किया गया उस दिन तो मकाबला हुआ नहीं लेकिन फिर कल रवी बार को ये मकाबला फिर सरक्था गया क्योंके जो गैम है वो इनकम्प्लीट रह गया था इसको खतम करने के लिए जरूरी था कि एक बार ये कुश्टी कराई जाए तो फिर रिंग में दोनों पहलवान उत्रे और मकाबला हुआ नासिर पहलवान जो मेवात का रहने वाला है उसने उपकार पंडित को पटखनी दे दी उनको चित कर दिया तो देखिये किस तरह से एक गैम है उसमें किसी तरह से धरम को नहीं देखना चाहिए कि एक हिंदू है या मुस्लिम है इस तरह की चीजें बहुत ही घटिया मांसिक्ता के लोग जो है वो उठाते हैं इस तरह के जिस तरह से हंगामा किया गया है आप भला मानिये लोगों का किसी तरह से बीच बचाओ किया गया और कल फिर इस कुष्टी को पूरा करके इस को जो है इस खेल का कल समापल हुआ